दोस्तों, वाशिंग मशीन डोमेस्टिक हो या कमर्शियल हर साल कपड़े धोते हुए हम हजारों लीटर पानी वेस्ट कर देते हैं लेकिन आज हम देखेंगे एक ऐसी टेखनोलोजी जो वाटर कंजम्शन के मामले में ला सकती है रेविल्यूशन साथ ही टाइम और इलेक्टरिसिटी वेस्टेज का भी बन सकती है ओएमजी सल्यूशन और इसके बारे में हम जानने आए हैं चंडिगड पंजाब जहां इंडिया ही नहीं बलकि दुनिया की पहली ऐसी इनोवेटिव टीम है जिसने आधे गलास पानी और बिना डिटरजेंट यूज किये सिर्फ असी सेकेंड में कपड़े धोने वाली OMG वाशिंग मशीन बना डाली है बास ये है टीम AT वाश दो मिनट में तो नूडल्स भी नहीं बनते सरजी तो बिना डिटरजेंट और आधा गलास पानी से सिर्फ असी सेकेंड में कपड़े कैसे दुल सकते हैं सॉलिड लिक्विड और गैसीज के बेओन जब हम स्टीम से ऊपर एक सर्टेन टमपरेचर और प्रैशर अचीव करते हैं वहाँ पर एक थोड़े से पानी में भी इतनी पावर हो जाती है कि वो जिद्धी से जिद्धी दाग को भी कपड़े के सर्फेस से निकाल कर बाहर कर देता है पानी के इस पावरफुल फेस को इस्तेमाल करके टीन एटी वोच ने तयार की है अपनी धासू टेक्नॉलजी आई एस पी यानी इंटरमीडियेट सूपर साचुरेटेड फेस जिसके जरीए इनकी बनाई ओमजी मशीन सिर्फ एक लीटर पानी से दाग धबों का चुटकियों में सफाया कर देती है लेकिन बॉस जो दुनिया में अब तक नहीं हुआ उसे करने के लिए इस टीम को कई लीटर पसीना बहाना पड़ा सौ से जाधा ट्राइल्ज और छे महिने दिन रात लगा कर की गई महनत फाइनली रंग लाई और तैयार हुई वाशिंग मशीन इंडस्ट्री को हमेशा के लिए बदलने की ताकत रखने वाली 80 वाश लेकिन सिर्फ 80 सेकेंड्स में कपडों से दाग धब्बे और बद्बु गायब सुनने में सपने जैसा लग रहा है ना चलिए देखते हैं यह हुई जिद्धी दाग धब्बों वाली जैकेट लोड डाला आदा गलास पानी और लगा दिया 80 सेकेंड्स का टाइमर मशीन स्टार्ट होते ही ISP टेकनोलोजी काम करना शुरू कर देती है वाटर मॉलिक्यूल से मिली पावर कई गुना मल्टिप्लाई हो जाती है जिससे डर्ट और जम्स का सफाया हो जाता है और यह लीजिए सिर्फ 80 सेकेंड्स में चमचमाती जैकेट बाहर आ गई चंडीगड की चितकारा उनिवर्सिटी की एक छोटी सी लैब में इनोवेट हुई ये टेकनोलोजी वाशिंग मशीन इंडस्ट्री का फ्यूचर बदलने का दम रखती है और इस मशीन को बनाने वाले जीनियस माइन्ज ने साबित कर दिया है कि बड़े से बड़ा बदलाव लाने के लिए आधा ग्लास पानी ही काफी है टीम एटी वाश और उनकी इस इनोवेशन को OMG करता है सलाम